और 2D के बाद में स्ट्रेट लाइन कवर कराया था, ठीक है ना। अब स्ट्रेट लाइन से आगे बढ़ते हुए अब हम डिफरेंट डिफरेंट ज्योमेट्रीज पर जा रहे हैं। ये चैप्टर हमारा स्टार्ट होने वाला है conic section. Conic section, so conic का मतलब होता है एक कोन एंड सेक्शन का मतलब होता है उसको काटना। सो, कोन को हम लोग काटने वाले हैं, हम कोन को कट करने वाले हैं, ओके। और हम ये जानेंगे कि कोन को कट करने पर जो है हमें कितने पार्ट्स जो है, हमें कोन को कट करने पर जो है हमें क्या-क्या सिचुएशंस मिलेगी। ओके, कोन को कट करने पर हमें क्या-क्या सिचुएशन मिलेगी ये हमें जानना है। ओके, एक बच्चे ने हमें मैसेज किया है कि सर ये वाला क्वेश्चन मुझे बता दीजिए। ओके, वेरी नाइस बेटा, बहुत अच्छा क्वेश्चन आपने लिखा है, तो मैं आपको ज़रूर ये क्वेश्चन बता देता हूँ। पहले स्ट्रेट लाइन का एक क्वेश्चन एक बच्चे ने भेजा है, तो आगे बढ़ने के पहले मैं ये क्वेश्चन बच्चे को बता देता हूँ। conic section को अभी हम थोड़ी देर में स्टार्ट करते हैं, तब तक हम एक क्वेश्चन आपको बता रहे हैं। ये क्वेश्चन आप लोग सभी लोग नोट करिए, क्वेश्चन क्या है। <clears throat> ये राइटिंग मुझे समझ में आ रही है, किसकी राइटिंग है ये? क्यों शुभांगी, शुभांगी बोल रहा हूँ, नाम नहीं याद आ रहा मेरे को। <clears throat> प्रिया रजक, क्यों प्रिया तुम्हारी राइटिंग है ना ये? यस, देखिए क्वेश्चन लिखिए बच्चों। एक क्वेश्चन दिया गया है कि एक कोई लाइन है और पहले क्वेश्चन समझ लो फिर लिखना। एक कोई लाइन है और उस पर एक्स एक्सिस पर काटा गया एक इंटरसेप्ट ए है और वाई एक्सिस पर काटा गया इंटरसेप्ट बी है। बच्चों लिखिए question, the length of intercept cut on axis are A and B. Okay, the length of cut intercept on axis are A and B, मतलब ए और बी पर जो इंटरसेप्ट काटे जा रहे हैं, अंतःखंड बोलते हैं हिंदी में, वो ए एंड बी है, और परपेंडिकुलर लेंथ जो है वो है कितनी, P. Perpendicular length is P, then prove that, and perpendicular length मतलब लंबवत दूरी जो है that is P, perpendicular length from the origin is P, then prove that, तो आपको प्रूव करना है one upon P square equal to one upon A square plus one upon B square. Okay, ये आपको प्रूफ करना है, one upon P square equal to one upon A square plus one upon B square. हाँ बेटा, जो जिस बच्चे ने इस क्वेश्चन को भेजा वो यस सर बोले, क्लास में है वो बच्चा।
यस यस माइक ऑफ कर लीजिए, अननेसेसरी माइक ऑन मत करिए। चलिए ठीक है, फिर भी हम बताते हैं इस सवाल को। तो कैसे करेंगे बच्चों one upon P square plus one upon A square plus one upon B square. Question समझ में आ गया अक्षत? समझ में आ गया बच्चों?
यस सर, समझ में आ गया।
Yes sir.
Okay, so you need to prove that one upon P square equal to one upon A square plus one upon B square.
Yes sir.
And condition क्या दी गई है? कंडीशन हमें दी गई है कि जो लाइन है वो एक्स एक्सिस से ए की लेंथ काट रही है और वाई एक्सिस से बी की लेंथ काट रही है। तो यार सबसे पहले मैं लाइन का इक्वेशन बनाऊंगा। तो लाइन का इक्वेशन क्या बनेगा? इंटरसेप्ट फॉर्म में इक्वेशन बनेगा x upon A plus Y upon B equal to one बनेगा ना? इंटरसेप्ट इंटरसेप्ट फॉर्म में यही इक्वेशन बनेगा x upon A plus Y upon B equal to one.
बिल्कुल सर।
इसको मोर क्लियरली आप लिख सकते हो one upon A times of x plus one upon B times of Y minus one equal to zero.
बिल्कुल सर।
अब ये लाइन का इक्वेशन किस फॉर्म में आ गया है? स्टैंडर्ड फॉर्म में आ गया है because A x plus B Y plus C equal to zero ये आ चुका है। अब याद करिए मैंने आपको परपेंडिकुलर डिस्टेंस का फॉर्मूला बताया था कि परपेंडिकुलर डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है।
Yes sir.
अगर आपके पास कोई line A x plus B Y plus C equal to zero है तो अगर आप किसी पॉइंट एक्स वन वाई वन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालना चाहते हैं तो बेहद सिंपल फॉर्मूला होता है, मैंने बताया था, चेप दो। ओके, एक्स की जगह एक्स वन चेप दो तो ये बन जाएगा A x one B Y one plus C upon under root A square plus B square. फिलहाल यहाँ पे हमको जो परपेंडिकुलर की बात कही गई है वो ओरिजिन से है, तो अगर ओरिजिन से दोगे मतलब एक्स वन की जगह भी जीरो, वाई वन की जगह भी जीरो, तो केवल आपके पास क्या बचेगा, C upon under root A square plus B square. तो हमें परपेंडिकुलर की लेंथ कितनी दी गई है, यहाँ पर पी दी गई है। तो मैं लिखूंगा कि P is equal to, perpendicular है मतलब अपॉन में अंडर रूट देखिए क्या आएगा, ए स्क्वायर। ए की जगह फिलहाल कौन बैठा है बेटा, वन अपॉन ए, तो यहाँ पे यहाँ आ गया one upon A, one upon A का होल स्क्वायर।
One upon A.
और बी की जगह कौन बैठा है, वन अपॉन बी, तो वन अपॉन बी का whole square.
One B.
A x one, तो वन अपॉन ए और ओरिजिन है एक्स वन, तो ओरिजिन एक्स वन की जगह जीरो पुट किया, स्वाहा हो गया, ये भी यहाँ भी जीरो हो गया।
Yes sir.
इधर पे केवल क्या बचेगा, सी मतलब माइनस का वन, और मॉड लगा होता है और मॉड क्या कर देता है, नेगेटिव को भी पॉजिटिव कर देता है।
C.
तो ये हमारे पास आया P is equals to one upon under root one upon A का whole square plus one upon B का होल स्क्वायर। बोलिए क्लियर है?
Yes sir, clear.
ये वाली पार्टी आप ऊपर ले जाइए और P को नीचे ले जाइए। ओके, सो ये ऊपर आ जाएगा तो ये बन जाएगा वन अपॉन ए का whole square plus one upon B का whole square equals to one.
Yes sir.
तो स्क्वायर कर दीजिए दोनों, सॉरी बेटा इक्वल्स टू यहाँ पे आएगा one upon P, one upon P.
One upon P.
Squaring both side कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। स्क्वायर करने पर रूट हट जाएगा, one upon A square plus one upon B square equal to one upon P square, hence proved.
क्लियर है?
यस सर बिल्कुल सर।
चलो नोट कर लो, नोट कर लीजिए। तो मेन इसमें इस फॉर्मूले का कमाल था, A X one plus B Y one plus equal to zero इसमें लगना था। एक ओके, चलिए एक मिनट, हाँ तो इसको स्क्रीनशॉट, स्क्रीनशॉट इसका ले लीजिए।
यस सर। सर डायग्राम देख के लोग नॉर्मल फॉर्म का फॉर्मूला लगा देंगे।
बिल्कुल बिल्कुल, डायग्राम देख करके पहले इंटरसेप्ट फॉर्म बनाना है, और इंटरसेप्ट फॉर्म नहीं, डायग्राम देख करके जो बच्चे नॉर्मल फॉर्म से लगाएँगे या नॉर्मल फॉर्म से फिर बहुत दिक्कत होने वाली है, हो जाएगा, ऐसा कुछ दिक्कत नहीं है।
हाँ अल्फा निकालना पड़ेगा पहले।
अगर आप कहो आ, नहीं नहीं, कॉस थीटा और साइन थीटा के जुगाड़ से भी हो जाएगा सहाँ तहाँ तक। अगर तुम करवाना चाहो तो मैं कर दूं नॉर्मल फॉर्म से भी, ठीक है ना।
अगर सर ज्यादा टेंशन नहीं तो करके भी देख ले, कोई दिक्कत
देखते हैं, कोशिश कर लेते हैं। चलो x cos alpha plus y sine alpha equal to P और इंटरसेप्ट ये है, ओके। चलो जुगाड़ करनी पड़ेगी इसकी, ठीक है ना। चलो ये ठीक है, इसको रफ, इसको अलग करते हैं।
नहीं। यस सर।
अगर आप कह रहे हैं कि sir by the help of normal form कीजिए, तो चलिए नॉर्मल फॉर्म से कर लेते हैं।
मैंने क्योंकि सर जब मैंने ये क्वेश्चन किया था तो मैंने जुगाड़ लगाने की कोशिश करी थी नॉर्मल फॉर्म से, हुआ नहीं था लेकिन।
चलो देखते हैं नॉर्मल फॉर्म से। नॉर्मल फॉर्म में हमारे पास एक जानकारी दी गई है कि ये है परपेंडिकुलर पी, ये अल्फा एंगल हमें राइट now पता नहीं है, ओके, बट ये कह रखा है कि ये इंटरसेप्ट है कितना ए, ओके, और ये इंटरसेप्ट है बी।
यस सर।
अब हम जानते हैं कि जो इक्वेशन हुआ करता है नॉर्मल फॉर्म में वो होता है x cos alpha plus y sine alpha equal to P. बोलो यस।
यस सर।
चलिए तो मैं क्या करता हूं, मैं लिखता हूं x cos alpha upon p plus y sine alpha upon p equals to one.
Yes sir.
होएगा कि नहीं होएगा?
Yes sir.
होगा बिल्कुल।
Okay, इसे मैं लिख सकता हूं x, क्या मैं p अपॉन कॉस अल्फा लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं, बताइए।
Yes sir.
पलटी मार के कॉस अल्फा ऊपर ही चिपक जाएगा।
हाँ सर लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते
और y, क्या मैं इसे p अपॉन साइन अल्फा लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं, बताइए,
लिख सकते हैं सर, लिख सकते हैं,
इक्वल टू वन। अब ये इंटरसेप्ट में दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है?
बिल्कुल दिख रहा है।
Yes sir.
और इन, और इन लोगों ने कह रखा है कि x इंटरसेप्ट है a और y इंटरसेप्ट कितना है b, तो मतलब p upon p upon cos alpha equal to कितना है a और p upon sine alpha equal to कितना है b।
हम्म इक्वल टू रख दो। A
हाँ या ना?
बी। यस सर।
कभी भी cos अल्फा साइन अल्फा लिख जाए तो एक ही लड्डू फोड़ो मन में कि कॉस अल्फा को अलग करो, तो ये हो गया p अपॉन ए और यहाँ से साइन अल्फा हो गया p अपॉन बी। यस और नो?
Yes sir.
बिल्कुल सर।
अब एक यूनिवर्सल आइडेंटिटी हर देश का बच्चा जानता है कि cos square alpha plus sine square alpha equal to क्या होता है?
वन।
वन।
तो वो लगा दो यहाँ पे तो आंसर कहीं ना कहीं आ जाएगा। तो cos square alpha equal to यहाँ पे है पी अपॉन ए का होल स्क्वायर क्योंकि ये इसके इक्वल है, और कॉसाइन स्क्वायर अल्फा मतलब पी अपॉन बी का whole square equals to one. तो P up P square upon A square plus P square upon B square equal to one. तो पी स्क्वायर कॉमन लेकर के one upon A square plus one upon B square equals to one upon P square. बोलिए क्लियर?
आ ही गया। यस सर।
आ गया। तो इस तरीके से ये इस फॉर्म से भी हो सकता था, नॉर्मल फॉर्म से भी किया जा सकता था। बोलो ठीक है ना?
जा सकता था।
चलो नोट कर लो।
Yes sir.
ठीक है, इसकी मैं अभी आपको इसका मैं फ़ोटो पूरा का पूरा भेज दूंगा। यदि आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो इस पेज का ले लीजिए, इसमें थोड़ा दिखाई देगा, अदरवाइज बहुत बड़ा है। डन।
Done sir.
चलिए जी, बहुत अच्छे। तो ये हो गई हमारी बात। हाँ, नंदिनी रजक की राइटिंग लग रही मेरे को। नंदिनी तुम क्लास में हो क्या? नहीं हो? नंदिनी आज नहीं बात करेगी, चलो ठीक है। तो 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 अब चलते हैं आगे, क्लास जो हम पढ़ना चाहते हैं आगे पढ़ते हैं two D. Okay, two dimension geometry में हम लोग conic section स्टार्ट कर रहे हैं। टू डी में conic section. चलिए देखिए, टू डायमेंशन ज्योमेट्री में conic section स्टार्ट कर रहे हैं। तो conic section में हम बता रहे थे जैसे कि conic section में हमें एक कोन को ब्रेक करना है। ओके, कोन को हमें ब्रेक करना है, तो कोन को कैसे ब्रेक करेंगे वो देख लीजिए आप लोग। यस, जैसे बच्चों ये आपके पास में कोन है, ये एक कोन ले लीजिए आप, किसी कोई भी वो बर्थडे वाली टोपी को कोन टाइप के ले लो। ओके, अब इस कोन को आप सेक्शन करो, इस कोन को आप अलग-अलग पार्ट्स में तोड़ो। तो इस कोन को अगर आप ऐसे तोड़ते हो बेटा, ये एक्सेस होता है कोन का, ये कहलाता है axis of the cone, axis of cone, ये कोन की एक्सेस होती है। ओके, अब आपने क्या करा, आपको कट करना है इसको कोन को, तो आप डिफरेंट डिफरेंट टाइप से आप इस कोन को कट करने की कोशिश करो। मैं ये मान लीजिए यहाँ से कैंची चला रहा हूँ, तो पहली कैंची मैंने ऐसी चलाई, ऐसी चलाई। तो अब जब भी देखेंगे आप ये कैंची कट करने के बाद जब इस कोन को आप वापस रीशेप करेंगे तो आपके पास यहाँ पर एक circle बनेगा। बोलो बनेगा कि नहीं बनेगा?
Yes sir.
हाँ, तो कोन का जो पहला काट बना, कोन का जो पहला कटा हुआ पार्ट बना, that is called section.
बनेगा सर।
तो कोन का जो पहला सेक्शन आता है वो हमारे पास आता है circle. और कब आता है? जब बेटा ये जो काटने वाली एक्सेस है, इस एक्सेस को हम बोलते हैं जनरेटर एक्सेस।
और जो पुरानी एक्सेस है वो एक्सेस है एक्सेस ऑफ द कोनिक, कोन की एक्सेस है, और ये जो एक्सेस है वो जनरेटर एक्सेस है। आप ध्यान से देखिए, circle बनाने के लिए ये जो एंगल आपको दिख रहा है दोनों एंगल के बीच में 90 डिग्री है, दिखा कि नहीं दिखा?
दिख गया सर।
हाँ, तो कोन, ए, ए, circle कब बनेगा? जब आपका काटने वाला एक्सिस शार्प 90 डिग्री पर चलेगा तो आपका बनेगा उस समय circle. अगर आपका जो एक्सेस है वो 90 डिग्री पे ना चल करके किसी अनादर एंगल पे चलेगा लाइक this, तो याद रखिएगा, आप काट करके देख लीजिए, अपने कॉपी से एक पेज निकाल करके मूंगफली वाली पूंगी बना लीजिए और स्केल से इस किसी एंगल पर आप काटिए, देखिए एक ओवल शेप की ज्योमेट्री आपको दिखाई देगी। ये ओवल शेप की ज्योमेट्री जो बनती है इसको हम बोलते हैं ellipse. So this is called ellipse. Got it?
Yes sir.
Okay. अगर आपने दोनों तरफ से जनरेटर एक्सेस नहीं चलाई, अगर आपने किसी एक पार्ट में जनरेटर एक्सेस चलाई, यदि आप कोने को इस तरीके से काट दीजिए, जनरेटर एक्सेस आप इस तरीके से यदि इसको कट कर देंगे तो देखिए यहाँ का पूरा का पूरा पेपर कट हो जाएगा और एक रिजल्टेंट जब उसको खोलोगे तो दोनों तरफ से पेपर कट होगा तो एक ऐसे you type का शेप बनेगा। So this is called parabola. Okay, ये शेप आपका क्या कहलाएगा?
Yes sir.
पैराबोला। और अब अगर आपको हाइपरबोला बनाना है तो हाइपरबोला के लिए आपको लेना पड़ेगा double cone. So double cone लेकर के, दिस इज डबल कोन, दोनों तरफ कोन जो होता है, डबल कोन लेकर के अगर आप एक परपेंडिकुलर लाइन से, पैरेलल लाइन से इसको काट दें कुछ इस तरीके से, कुछ इस तरीके से, ये तो इसकी एक्सेस हो गई, थोड़ा गलत बन गया डायग्राम, इसको यहाँ से काटिए, यस यहाँ से, तो एक पैराबोला टाइप का नीचे बनेगा और एक पैराबोला टाइप का ऊपर बनेगा। अब मैं इन दोनों को देखूं तो एक पैराबोला टाइप का ऊपर बन रहा है, एक पैराबोला टाइप का नीचे बन रहा है, दोनों की कॉमन एक्सेस है। तो ये जो ज्योमेट्री बनती है बच्चों, इसको बोलते हैं हम हाइपरबोला। समझ में आया? ये जो ज्योमेट्री बनती है हाइपरबोला।
Yes sir.
तो हमारे conic sections कितने हुए? conic sections हमारे पास जो हमको मिले हैं, जो कोन के सेक्शन मिले हैं वो कितने मिले हमें? हमें सबसे पहला conic section पढ़ना है circle, दूसरे नंबर का conic section हमें पढ़ना है पैराबोला, तीसरे नंबर का हमें सेक्शन पढ़ना है एलिप्स, एंड फोर्थ जो हमें सेक्शन पढ़ना है वो है हाइपरबोला। ओके, सो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। So these are the four sections, conic, circle, parabola, hyperbola and ellipse.
Done?
Yes sir.
Yes sir.
Okay, so चलिए पहला पार्ट स्टार्ट करते हैं circle. अब पूरे तरीके से हम थोड़ी देर तक के लिए circle के ही अंदर रहेंगे। C I R C L E, circle क्या है? Circle एक ज्योमेट्री है, circle एक ट्रेस आउट है, circle एक लोकस है, circle एक पाथ है। किसका लोकस है, किसका पाथ है, किसका ट्रेस आउट है? एक पॉइंट का। अगर एक पॉइंट किसी प्लेन में, कौन सा प्लेन? एक्स वाई प्लेन। याद रखिएगा circle एक प्लानर ज्योमेट्री है। जब आप बनाते हैं circle तो अपनी कॉपी में बनाते हैं तो दो ही एक्सेस होते हैं, एक एक्स और एक वाई। तो अगर किसी प्लेन में कोई पॉइंट ऐसे मूव करता है, मान लो ये कोई पॉइंट है, ये ऐसे मूव करता है कि हर वक्त इसकी एक फिक्स पॉइंट जो कि सेंटर है, सेंटर से दूरी हमेशा कांस्टेंट बनी रहती है। मतलब यहाँ भी जैसे गाय गाय के गले में एक लोहे की रॉड डली हुई है, अब वो जो गाय मूव करेगी तो उसकी रॉड कभी छोटी बड़ी नहीं हो सकती है, तो हर समय उसकी लेंथ जो रहेगी इक्वल रहेगी। यस यस, इस तरीके से इक्वल रहेगी। ओके, तो जो बनने वाला जो लोकस होगा, जो बनने वाली ट्रेजेक्ट्री होगी, जो बनने वाला रिजल्टिंग पाथ होगा, वो क्या होगा? Circle होगा। ओके, सो circle की डेफिनेशन लिख लो इससे क्योंकि इंपॉर्टेंट है। लिखो, if a point, if a point, point का नाम क्या ले लो, घूमने वाला पॉइंट जो होता है प्लेन में उसको बोलते हैं भ्रमणकारी नारद मुनि। Okay, point, variable point P X comma Y, ये घूमता रहता है पूरे आसमान में, प्लेन में। ओके, अगर आसमान में घुमाओगे तो उसका नाम हो जाएगा P X comma Y comma Z, क्योंकि ज़मीन में एक्स वाई ट्रेवल करेगा और आसमान में जेड ट्रेवल करेगा। तो अभी आया है आसमान वाला, अभी ज़मीन वाला आया है, टू डी वाला आया है, P X comma Y.
Yes sir.
If a point P X comma Y moving on a plane such that its distance from a fixed point, its distance from a fixed point, भाई कौन सा है फिक्स्ड पॉइंट? सेंटर, समझ गए ना, ये फिक्स्ड पॉइंट कौन सा है? Centre, fixed point called centre. अब सेंटर के कोऑर्डिनेट कुछ ना कुछ फिक्स होंगे बच्चों, तो इनको क्या बोला जाता है? एच कॉमा के। सेंटर के कोऑर्डिनेट का नाम दे दिया गया है H comma K. Distance from the fixed point from the center called center is always always constant. Okay, always constant. ऐसा चले पॉइंट कि इसकी सेंटर से डिस्टेंस हमेशा कांस्टेंट रहे, और वो कांस्टेंट कहलाता है, ब्रैकेट में लिखो कॉल्ड रेडियस।
called radius.
Sir, please repeat.
Yes beta, if a point P, that point P x comma y is moving on a plane such that that its distance, किसकी point की distance from a fixed point called center is always constant. ठीक है Priyanshi?
Yes, sir.
Okay, the distance always remains constant, always remains constant. The locus, or you can say path, the path of the point said to be a circle. The path of the point said to be a circle. Done.
Sir locus क्या होता
Locus यानी पाथ, ट्रेजेक्टरी, ट्रेस आउट। समझ गए ना? मैंने तुमसे कहा कि अक्षत तुम हाथ में रॉड पकड़ के खूंटे से रॉड गड़ी हुई है, घूम चलना शुरू करो, तो तुम तुम्हारे पैर जो है अलग-अलग पोजीशन पे चलेंगे कि नहीं चलेंगे बताओ?
यस सर। चलेंगे।
अब इन सबको ज्वाइन करने के बाद जो फाइनली रास्ता बनेगा उस रास्ते को ही लोकस बोलते हैं। समझ गए?
यस सर, वो शिप कुछ भी हो सकता है।
हाँ, वो शेप कुछ भी हो सकता है, समझ गए? वो शेप डिपेंड करेगा कंडीशन पे। फिलहाल यहाँ पर वो शेप रहेगा सर्कल, क्योंकि यहाँ पर मैंने हाथ में रॉड पकड़ा दी है। यस और नो?
यस सर, बिल्कुल।
हाँ, तो फिलहाल यहाँ पर वो रास्ता क्या बनेगा? सर्कल बनेगा। तो उसी रास्ते को लोकस बोलते हैं, उसी को ट्रेस आउट बोलते हैं, उसी को पाथ बोलते हैं और उसी को ट्रेजेक्टरी बोलते हैं।
Yes sir.
समझ गए ना?
Yes sir.
उसी को ट्रेजेक्टरी बोलते हैं, ठीक है ना? तो अब मैथ्स में आप कुछ भी एक्स वाई प्लेन में कुछ भी बना दो, ये जैसे मैथ्स में आपने ये बना दिया, ये कुछ भी बना दिया, तो इसका भी एक डेफिनेट इक्वेशन होगा बेटा एक्स वाई प्लेन में हंड्रेड परसेंट। मतलब मैथ्स में आप ग्राफ में कुछ भी हाथ से गुण-, कुछ भी गलत सलत बना दो, मगर वो, वो ये क्या है, वो एक रास्ता है, वो एक रास्ता है।
यस सर, समझ गया।
और मैथ्स में हर एक रास्ते का एक यूनिक इक्वेशन होता है, ठीक है ना? तो जो बैठे-बैठे मैंने कल बताया था कि अमेरिका में बैठे-बैठे जो ड्रोन अटैक किए जाते हैं अफगानिस्तान और सीरिया वगैरह में, वो लोग क्या करते हैं, वो ट्रेजेक्टरी ही फीड करते हैं अपने सिस्टम में, है ना?
यस सर।
तो जिस पाथ पे वो जाता है कोई भी उनका वेपन लेकर के, तो उसी पाथ में वो जा करके उसको फिर अटैक करता है, बिल्कुल सेम टू सेम पाथ में जा करके अटैक करता है।
हाँ सर।
समझ में आया? तो वो ड्रोन अटैक गाइडेड मिसाइल हुआ करती है जो, ठीक है ना?
यस सर।
यस। और आजकल वो Anti ballistic missile system भी आ गया है, डिफेंस सिस्टम आ चुका है, वहाँ से कोई भी आए, किसी भी रास्ते से आए, वो डायरेक्टली यहाँ फायर गन लगी होती है, उनसे जा करके उसको धाएँ धाएँ ख़त्म कर देते हैं, है ना?
हम्म, yes sir. हाँ।
तो कितना ज़्यादा कैलकुलेशन होती है आप समझ सकते हैं। विद इन सेकेंड्स इक्वेशन बनाता होगा और रीड करता होगा कि किस रास्ते पे मुझे जाकर के उसको मार गिराना है। चलिए, so this is locus of the path की बात हो गई है।
Yes sir.
अब आइए पढ़ते हैं बच्चों इक्वेशन ऑफ अ circle. अब हम पढ़ने वाले हैं इक्वेशन ऑफ circle, ठीक है ना। हेडिंग डाल लीजिए equation of circle, equation of circle. Circle का इक्वेशन हम अलग अलग फॉर्म में पढ़ने वाले हैं। सो फर्स्ट फॉर्म इज, पहला फॉर्म है बच्चों centre radius form, form centre radius form. तो circle का पहला हम पढ़ने वाले हैं इक्वेशन सेंटर रेडियस फॉर्म। तो आपके पास circle दिया गया है जिसका सेंटर दिया है एच कॉमा के और रेडियस दी गई है आर। ओके, ये पॉइंट है सेंटर का सी और ये पॉइंट है पी। ओके, अब मुझे बताइए अक्षत, ये पॉइंट रैंडम मूविंग पॉइंट है, this is x comma y, yes और नो?
Yes sir.
अब अगर ये पॉइंट पी घूम करके यहाँ चला जाएगा तो रेडियस बदल जाएगी कि वही रहेगी?
वही रहेगी।
कहीं भी चला जाए ये पॉइंट, रेडियस हमेशा सेम रहेगी कि नहीं रहेगी बताइए?
Yes.
रहेगी सर।
रहेगी। तो हम क्या लिख सकते हैं, P से लेके C तक की distance always equals to R. Okay,
Yes sir.
the distance between P to C equals to R. चलिए P से लेके C की डिस्टेंस, डिस्टेंस फॉर्मूला सबको आता होगा, तो क्या होता है distance formula? X minus H square plus Y minus K का square, because distance formula x two minus x one square plus y two minus y one square. So यहाँ पर x minus h square plus y minus k square, क्योंकि सेंटर क्या है एच कॉमा के, होगा कि नहीं होगा बोलो?
यस सर, होगा, बिल्कुल होगा।
तो ये होगा एच कॉमा के सेंटर है, x माइनस एच का स्क्वायर प्लस वाई माइनस के का स्क्वायर इक्वल्स टू है आर के। स्क्वायरिंग बोथ साइड, दोनों तरफ स्क्वायर कर दो, x minus h square plus y minus k square equals to R square. बच्चों नोट कर लो, this is called centre radius form of circle. ये बनेगा आपका circle का equation, centre radius form of circle, ठीक है।
Yes sir.
हम्म, तो ये बन गया आपका सेंटर रेडियस फॉर्म। अब इसमें आप यदि कोई क्वेश्चन करना चाहें, आइए देखिए इसका पहला क्वेश्चन। तो आपकी पीडीएफ का पहला question, find the equation of circle with centre zero comma two and radius equals to two. चलिए जल्दी से अपनी अपनी कॉपी में लगाइए फटाफट। सेंटर रेडियस, सेंटर दिया गया, रेडियस दिया है और आपको निकालना है कि इसका इक्वेशन क्या होगा।
Sir, can you please show that slide?
Yes बेटा श्योर, देख लो। हम्म,
Yes, sir. Thank you, sir.
Okay चलिए पहला क्वेश्चन कीजिए बच्चों। पीयूष तिवारी क्लास में हो? चलिए पहला क्वेश्चन कीजिए।
Done sir.
ओके आ गया आंसर?
यस सर आ गया।
हम्म। चलिए हम्म। बाकी बच्चे बताएँ, आगे आंसर कोई दिक्कत तो नहीं है? सेंटर ज़ीरो कॉमा टू है तो x माइनस ज़ीरो का स्क्वायर वाई माइनस टू का square equal to radius two का स्क्वायर हो जाएगा। तो इस तरीके से एक बेहद सिंपल सवाल है, आपका इस आंसर आ चुका होगा। ठीक है प्रियांशी?
अब सर इसके थ्रू अपन पी पॉइंट की कोऑर्डिनेट्स नहीं निकाल सकते सेंटर से?
Yes, sir.
देखो बेटा पी पॉइंट का कोऑर्डिनेट कैसे होगा? नहीं निकाल सकते क्योंकि एक को तो पॉइंट है नहीं वो। वो तो कई सारे पॉइंट है, बोलो हाँ या ना। मूवेबल है ना बेटा, तभी तो उसका नाम एक्स कॉमा वाई है।
हाँ सर। हाँ है तो मूव हम्म।
हाँ तो मूवेबल है तो आप इसमें कितने पॉइंट होंगे? इन्फानाइट पॉइंट होंगे, हाँ या ना?
समझ गया समझ गया समझ गया।
तो इसीलिए तो उसका नाम जो चीज़ बदलती है उसी को तो वेरिएबल लिया जाता है एक्स कॉमा वाई समझ में आया?
यस सर।
तो उसके हम कोऑर्डिनेट कभी नहीं निकाल सकते क्योंकि हमको पता नहीं कि वो कहाँ पर है। वो तो पूरे में घूमती रहेगी ना गाय, समझ गए? यस चलिए अगला लिखिए अगला लिखिए बच्चों origin form origin form okay origin form की बात करते हैं।
बिल्कुल सर।
ओके तो ओरिजिन फॉर्म क्या होता है? ओरिजिन फॉर्म जो होता है, इसमें आपका जो सेंटर होता है, वो डेडिकेटेडली ओरिजिन लिया जाता है। मतलब ओरिजिन के कोऑर्डिनेट क्या होते हैं? ज़ीरो कॉमा ज़ीरो मतलब इस बार एच भी होगा ज़ीरो और के भी होगा ज़ीरो तो अपने पास क्या इक्वेशन था?
यस सर।
एक्स माइनस एच का स्क्वायर प्लस वाई माइनस के का square equal to R square. तो आपके पास में यहाँ पे पुट कर दीजिए तो x माइनस ज़ीरो क्या बन जाएगा? X square plus y square equal to r square. तो नोट कर लीजिए जो आपका इक्वेशन बनेगी ओरिजिन फॉर्म की, x square plus y square equals to r square.
X square plus y square equals to r square. Clear?
Yes sir.
चलिए, सो, uh, ये ओरिजिन फॉर्म बन गया। अब इसका भी एक क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं ओरिजिन फॉर्म में। यस, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टू देखिए, find the equation of the circle with centre minus two comma three and radius four. बन जाएगा क्वेश्चन नंबर सेकंड।
बन जाएगा सर।
चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड भी बिल्कुल वैसे, अच्छा क्वेश्चन नंबर थर्ड में find the equation of
Yes, sir.
बन जाएगा।
circle बिल्कुल वैसे का वैसे ही है। Okay done.
Done sir.
यस, थोड़ी सी कैलकुलेशन इसकी डिफिकल्ट है मगर बहुत ईजी है।
हाँ।
ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, find the equation of circle with centre one comma one radius two. Done.
Done.
Yes yes, find the equation of the circle with centre minus a comma b and radius.
Yes sir.
चलो ये करके दिखाओ थोड़ा सा, ये कॉम्प्लिकेटेड है, इसको करके दिखाइए जल्दी से, कंसेप्ट वही लगना है।
Yes sir.
Done sir.
हम्म,
Sir answer दिखाना एक बार।
ओके यस, हाँ देखिए x square plus y square plus two x plus two b y plus two b square equal to zero, सही है?
हम्म हाँ सर सही है। सही सही है सर एकदम सही है।
okay चलिए तो
Yes sir.
Yes.
ठीक है तो ये ठीक है तो ये पार्ट हमारा हो गया पहला जो है सेंटर रेडियस फॉर्म का। और अगर आपको अब बोला जाए कि यदि आपको कह दिया जाए कि ओरिजिन है सेंटर, तब तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन हो जाएगा। जैसे एग्जांपल के लिए आपको बोल दिया गया कि किसी circle का सेंटर ओरिजिन है और इसकी रेडियस थ्री है, तो क्या करना है, सीधा equation x square plus y square equal to radius का स्क्वायर, तो थ्री का स्क्वायर आंसर कितना हो जाएगा, नाइन। बोलो समझ में आ गया?
नाइन बिल्कुल सर.
चलिए
Yes, sir.
Yes sir.
अभी आपने क्या किया बच्चों, अभी आपने देखा कि आप किस तरीके से सेंटर से सेंटर दिया है, रेडियस दी है, तो आप उसका इक्वेशन निकाल सकते थे, ठीक है। अब इक्वेशन दिया रहेगा तो आपको सेंटर और रेडियस निकालनी पड़ेगी, मतलब उल्टा काम करना है अब आपको। ओके, मतलब एक बड़ी सी इक्वेशन दी रहेगी। जैसे अभी तक आपने इक्वेशन को खोल करके सॉल्व किया, जैसे लाइक आपने x माइनस टू का square plus y minus three का स्क्वायर आपने सॉल्व किया, इक्वल टू मान लो फाइव स्क्वायर या फोर स्क्वायर या टू स्क्वायर, टू स्क्वायर कर दिया मैंने फोर, तो इसको आपने सॉल्व किया तो x square minus four x plus four plus y square minus six y plus nine equals to four आपने इसको ओपन किया। सो ये x square plus y square minus four x minus six y, चार और नौ तेरह, और तेरह में से चार इधर आएगा तो कितना आ जाएगा, अगेन चार से चार कैंसिल हो गया, बचा plus nine, plus nine equal to zero. अब आपको क्या रहेगा बेटा, ये दिया रहेगा आपके पास में इक्वेशन। अब आपको बोलेगा इक्वेशन देख करके बताओ कि circle का सेंटर क्या है, रेडियस क्या है, तो आपको वापस यहां पहुंचना पड़ेगा और यहां पर पहुंच करके आपको कंपेयर करना पड़ेगा किससे, x माइनस एच के स्क्वायर से और y माइनस के के स्क्वायर से इक्वल टू आर स्क्वायर से। तो आप देख पाएंगे कि x minus h square y minus k square equal to r square. So h की जगह क्या दिख रहा है यहाँ पे, टू दिख रहा है, k की जगह क्या दिख रहा है, थ्री दिख रहा है, और r की जगह क्या दिख रहा है, टू दिख रहा है। तो आपको सेंटर और रेडियस बतानी पड़ेगी। बोलो समझ में आ गया?
Yes sir.
हाँ, मतलब अब
Yes sir.
Yes, sir.
आपको होल स्क्वायर बनाना पड़ेगा, कंप्लीटिंग द स्क्वायर का सहारा लेना पड़ेगा। तो चलिए मैं पहला क्वेश्चन आपको दे रहा हूं अटेम्प्ट करने को। ये वाले क्वेश्चन में तो क्या देखना है भाई, बताओ बेटा इसमें सेंटर कितना है बोलो।
Five comma minus three.
गलत, minus five comma three, check करो, धोखा खा गए बेटा।
हाँ माइनस फाइव कॉमा थ्री हाँ माइनस फाइव कॉमा थ्री।
x माइनस एच का स्क्वायर प्लस y माइनस के का square equal to r square. तो x माइनस होना चाहिए, तो x माइनस फाइव को लिखोगे माइनस फाइव, तभी तो प्लस फाइव बनेगा।
समझ गए
तो x माइनस माइनस फाइव का होल स्क्वायर और y माइनस थ्री का square equal to r square.
बिल्कुल
तो सेंटर क्या बनेगा, माइनस फाइव कॉमा थ्री। बोलो क्लियर है?
Yes sir.
Yes, sir.
Centre is minus five comma three and radius equal to six. Done,
Yes sir.
Yes, sir.
okay.
Yes.
चलिए तो अब इसमें जैसे ये है एक <clears throat> find the centre and radius of, चलो क्वेश्चन नंबर सेवन करिए सब लोग, लगाइए दिमाग।
Done sir.
Done, बन गया?
बन गया।
यस। और बच्चे बताएँ किसको नहीं बना वो बताए।
Sir just a second.
Okay
Yes, sir, done.
Okay, चलिए। सो आपको कंप्लीट द स्क्वायर करना है, कुल मिलाकर के आपको यहाँ पे पेयर बनाने हैं, है ना, एडजस्टमेंट करना है। और एडजस्टमेंट करने के बाद ये आपने यहाँ देखिए यहाँ आपने टू का स्क्वायर ऐड किया तो टू के स्क्वायर के हिसाब बराबर करने के लिए माइनस फोर ऐड करेंगे, और इधर पे फोर का स्क्वायर ऐड किया तो उसका हिसाब बराबर करने के लिए माइनस सिक्सटीन ऐड करेंगे, जिससे कि ये सिक्सटी फाइव बन जाएगा और ये होल स्क्वायर बन गए। तो आपको सेंटर पता चल गया two comma four and radius sixty five है। बोलो डन बच्चों, क्लियर है? कोई दिक्कत तो नहीं बनेगी ना ऐसे क्वेश्चंस में?
No.
चलिए
और सर ये सारे क्वेश्चन जुगाड़ से ही होंगे।
हाँ, एक मैं अभी तो पहले ये सिंपल मेथड है, फिर इसके बाद एक और मेथड मैं आपको बता रहा हूँ जो हाई लेवल का मेथड है, ठीक ना। हाँ, एक बार इसको और इसको और कर लो, फिर मैं उसके बाद वो मेथड बताऊँ आपको।
यस सर।
तो टू इंटू फोर यानी कि इसमें फोर की जरूरत पड़ रही है तो सिक्सटीन देना पड़ेगा इसको, हमको ऐड करना पड़ेगा, सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। और अगले में फाइव की जरूरत पड़ रही है, मतलब टू फाइव ज़ा टेन।
सर आंसर दिखाना।
ओके, आंसर है, सेंटर है four comma minus five and radius है रूट फिफ्टी थ्री।
करेक्ट है सर।
चलो ठीक है,
Yes sir done.
Okay, so centre is four comma minus five and radius is root fifty three. इस तरीके से आ गया। अब चलिए देखिए, इसका एक और मेथड आपको बताता हूँ मैं, एडवांस मेथड बताता हूँ कि वो कैसे बनता है, वो कहाँ से आता है और उसको देख करके आप कैसे क्वेश्चंस करेंगे। जिस बच्चे को ना बना हो प्लीज़ पूछ लीजिएगा, एक्सप्लेन कर दूंगा।
देखिए अब जैसे आपके पास इक्वेशन क्या था, इक्वेशन आपके पास था कोई भी सेंटर रेडियस फॉर्म का x माइनस एच का स्क्वायर प्लस y माइनस के का square equal to R square, ये सेंटर रेडियस फॉर्म था। अब इसको यदि आप ओपन करते थे तो क्या बन जाता था, अच्छा ध्यान से ये रखना कि यहाँ पर सेंटर क्या हुआ करता था, सेंटर एच कॉमा के होता था, माइनस एच कॉमा के नहीं होता था, एच कॉमा के, और रेडियस हुआ करती थी आर। होती थी कि नहीं होती थी बोलो?
Yes sir.
Okay, radius equals to R होती थी। अब इसको जरा ओपन कर दो तो ये क्या बन जाएगा, x square minus two h plus h square plus y square minus two k two h x two k y plus k square equals to R square. ठीक है, अरेंज करो इसको, x square plus y square minus two h x minus two k y plus h square plus k square minus R square equal to zero. ये क्यों कर रहा हूं मैं, आपके पास जो इक्वेशन आता है वो कैसा रहता है, जो आपसे आपने क्वेश्चन जो सॉल्व किया अभी रिसेंटली, आपने जो क्वेश्चन सॉल्व किया, यदि मैं उसको आपको दिखाऊं उस क्वेश्चन को, तो वो क्या था, देखिए ध्यान से, वो क्वेश्चन था x square plus y square minus eight x plus ten y minus twelve equal to zero. बोल देना बेटा क्या था question, x square plus y square minus eight x plus ten y था,
X
Yes, sir.
yes sir.
Yes sir.
Plus ten y minus twelve equal to zero, यही था ना?
Yes, sir.
बिल्कुल सर।
ठीक है, ये क्वेश्चन था।
Yes sir.
अब देखिए जरा मैं इस क्वेश्चन को इस फॉर्म में दिखाऊंगा। ये कौन सा फॉर्म है बेटा, ये कहलाता है circle का सेकेंड ऑर्डर जनरल फॉर्म। ये जो आपको ऐसा मचा करके दिया हुआ है घचड़ पचड़ टाइप की, जिसमें कुछ समझ में नहीं आ रहा है, इसको हम बोलते हैं circle का सेकेंड ऑर्डर फॉर्म। तो पहले उसका जनरल स्ट्रक्चर देख लो क्या होगा, x square plus y square plus two g x, अब रुक जाओ थोड़ा सा, two minus h into x plus two minus k into y plus h square plus k square minus R square. क्या मैं ऊपर वाले इक्वेशन को ऐसे लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता?
लिख सकते हैं सर।
हाँ, अब इसको जो है maths में ऐसे लिख दिया जाता है, x square plus y square plus two g x plus two f y plus c equal to zero.
Yes, sir.
अब ध्यान दो, इसको, इस वाले इक्वेशन को और इस वाले इक्वेशन को देखो, बोलो दोनों मैच कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं?
कर रहे हैं सर।
हाँ।
सर जो डब्बे में लिखी इसे कहते हैं सेकंड ऑर्डर फॉर्म.
हाँ, इसको बोलते हैं second order form of circle. Second order form circle, यही है circle का सेकेंड ऑर्डर फॉर्म। समझ गए? अब चलिए, अब इससे इसकी पूरी की पूरी पोल पट्टी खुल जाएगी। रेडियस क्या है, circle सेंटर क्या है, सब कुछ मिल जाएगा आपको, ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी। आइए देखिए, मैं आपको डायरेक्टली ये भी बता सकता था, बट मैंने आपको ये बताया कि ये बनता कैसे है। अगर मैं डायरेक्टली बता देता तो भी आपका आंसर आ जाता है ना, तो भी आंसर आपका आ जाता।
Yes sir.
देखो अब कैसे है, आप ध्यान से देखो बच्चों, मैंने माइनस एच को किसमें ट्रांसफर किया है, जी में ट्रांसफर किया कि नहीं किया?
किया सर.
हाँ, मतलब minus H equal to G है तो हमारा एच इक्वल टू कितना होगा, माइनस जी, क्योंकि हमें तो एच चाहिए ना। यस और no?
Yes sir.
Okay, minus F को मैंने किसमें ट्रांसफर किया है, माइनस एफ इक्वल टू मैंने क्या वाला बताया है मैंने, सॉरी माइनस के को मैंने एफ में ट्रांसफर, माइनस के को मैंने एफ में ट्रांसफर किया है, तो के इज इक्वल टू कितना होगा, minus F.
माइनस की एफ डाला है। Minus F
okay, तीसरा H square plus K square equal to minus R square equal to C है, है कि नहीं है?
है सर बिल्कुल।
Okay, so H square plus K square minus C equal to कितना, आर स्क्वायर हो गया, तो आर इक्वल टू हो गया, यहाँ से R equal to under root लग जाएगा और यहाँ पर आएगा H square plus K square minus C.
Yes sir.
ध्यान से देखो, H equal to minus G है तो एच का स्क्वायर क्या जी का स्क्वायर कहलाएगा,
यस सर.
के का स्क्वायर एफ स्क्वायर कहलाएगा,
कहलाएगा।
है ना, और सी की जगह सी रहने दीजिए, तो ये बन गई रेडियस। कुल मिला के आपको कुछ भी समझ में नहीं आया तो दो चीज़ें याद कर लो, centre minus G minus F और रेडियस है ये। मैंने ये भी सिखा दिया आपको कि बनता कैसे है। ओके,
Yes sir.
चलो अब देख लो तो और बिल्कुल पक्का हो जाएगा कि ये क्या हो रहा है। देखिए आपका जो क्वेश्चन था वो क्या था question, X square plus Y square minus eight X plus ten Y minus twelve equal to zero. अब जल्दी करना है तो आप इसको कंप्लीटिंग द स्क्वायर मत करो, वो मत बनाओ, सीधे कंपेयर कर दो इसके जनरल इक्वेशन से। सो जनरल इक्वेशन होता है X square plus Y square plus two G X plus two F Y plus C equal to zero. ध्यान से देखो, टू जी की जगह पे कौन बैठा है, भाई माइनस एट बैठा है ना, Minus eight, तो जी इक्वल्स टू कितना हुआ?
A minus eight.
Minus four.
G equals to हो गया minus four.
Okay, two F equals to कितना है बच्चों? टेन है, सो एफ इक्वल टू कितना हुआ?
Plus ten.
फाइव है ना, F equal to five, two F equal to ten है तो एफ इक्वल टू फाइव हो गया।
Yes sir.
तो हमारे पास सेंटर क्या होता है? अभी अभी मैंने आपको बताया है कि सेंटर होता है माइनस जी और माइनस एफ। क्लियर? तो माइनस जी, जी है माइनस फोर, तो माइनस जी प्लस फोर और एफ हो जाएगा माइनस फाइव।
बिल्कुल सर।
देखो यही सेंटर आया है क्या?
Yes, sir.
Okay, रेडियस मैंने क्या पढ़ाई बच्चों आपको?
यस सर, यही आया फोर कॉमा
मैंने रेडियस बताई G square plus F square minus का सी। तो जी का स्क्वायर, जी निकला था माइनस फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, एफ निकला था फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव और माइनस, और सी की वैल्यू बताओ कितनी है यहाँ पे?
Twelve.
ट्वेल्व माइनस का twelve.
गलत, wrong wrong wrong, minus twelve है, तो यहाँ पे माइनस का ट्वेल्व हो जाएगा। So sixteen plus twenty five plus twelve, answer is sixteen plus twenty five plus twelve. तो सिक्सटीन और ट्वेल्व कितना हो गया? Twenty eight plus twenty five, answer कितना होगा? Fifty three.
Fifty three.
बोलो आ गया ना समझ में?
बिल्कुल सर।
यस, तो इस फॉर्मूले से भी आप सेंटर और रेडियस फटाफट निकाल सकते हैं।
Yes, sir.
बेटा स्क्रीनशॉट ले लो। सेंटर होता है माइनस जी माइनस एफ और रेडियस होती है under root G square plus F square minus C. Clear?
Yes sir.
ठीक है ना? यस। अब देखिए बच्चों, तो अब यहाँ पर एक केस बनता है जो उसका क्वेश्चन कॉम्पिटेटिव एग्जाम में आता है कि रेडियस की वैल्यू क्या आ गई है। रेडियस की वैल्यू आई है G square plus F square minus C. Akshat, अगर रेडियस एग्जिस्ट कर रही है, रियल है, तभी ये circle होगा, अदरवाइज circle कभी नहीं हो सकता है। मतलब G square plus F square minus को हमेशा क्या होना चाहिए? ग्रेटर देन जीरो।
जीरो।
हम्म, तभी circle एग्जिस्ट हो करेगा। तो लिख लो condition of real circle G square plus F square minus C greater than zero, और you can say G square plus F square greater than C square, तभी circle एग्जिस्ट करेगा, that time it will be real circle. Clear?
Yes sir.
Okay. Akshat, अगर G square plus F square minus C की वैल्यू जीरो के इक्वल हो जाए तो क्या circle एग्जिस्ट करेगा कि नहीं करेगा? सवाल।
नहीं सर, पॉइंट रहेगा वो।
वेरी गुड, तो उसको कहेंगे circle. तो पॉइंट भी एक circle ही कहलाएगा जीरो रेडियस का। So that time radius equal to zero and you will have point circle. Clear?
Yes sir.
और अगर g square plus f square minus c less than zero हो गया तो circle एग्जिस्ट करेगा?
Not possible.
Not possible. तो लिख दो नो रियल circle, ठीक है ना। उस समय circle एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो एनडीए वगैरह में क्वेश्चन आते हैं चेक करने में, वो तीन चार इक्वेशन दे देंगे और बोलेंगे बताओ कौन सा circle रियल है। तो आपको पढ़ करके बताना पड़ेगा, देख करके इक्वेशन बताना पड़ेगा कि कौन सा circle आपका रियल है। डन।
Done sir.
Yes sir.
चलिए बच्चों बहुत अच्छे, तो ये हो गया। इस तरीके से आप इसको पता कर सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन करिए, क्वेश्चन नंबर नाइन, चाहे जिस मेथड से करो, मेरी वाले से या अपने वाले से, कोई दिक्कत नहीं है। पता लगाइए इसका सेंटर और रेडियस क्या है, ध्यान से करिएगा, ठीक है ना। सबसे पहले इस इक्वेशन में आपको टू कॉमन लेना पड़ेगा, क्योंकि two x square two y square आपको बिना मतलब परेशान करने के लिए बताया गया है, जबकि जो मैंने स्टैंडर्ड फॉर्म आपको पढ़ाया है वो मैंने पढ़ाया है x square plus y square plus two g x, मतलब आगे जो भी होना हो होए, एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर के कोफिशिएंट हमेशा वन होने चाहिए। तो इस इक्वेशन से सुलझने के लिए, निपटने के लिए मैं आपको सलाह दूँगा कि सबसे पहले टू कॉमन ले लीजिए।
Yes sir.
हम्म। अब उसके बाद जो आपको लगाना हो लगाइए, मेथड नंबर वन लगाइए, मेथड नंबर टू लगाइए, आपका मूड है, कोई दिक्कत नहीं है, जैसे आपको करना हो करिए।
सर आंसर तो आ गया।
हम्म। क्या? आ गया आंसर?
यस सर सर हो गया।
ओके हाँ बन गया सबको? चाहे आप, आपने किस मेथड से किया बेटा?
हाँ सर।
ओल्ड मेथड से कि न्यू मेथड से?
न्यू मेथड।
ठीक है। हाँ किसको नहीं बना है प्लीज़ पूछ लेना भाई। मैं अलग अलग नाम नहीं लूँगा, सब जिससे नहीं बना है प्लीज़ पूछ लीजिएगा।
सर मेरा r equal to one by two आया है वन बाई फोर लिखा है इसमें।
हाँ r equals to one by two one by two आया है आपका। हाँ बेटा हम्म
नहीं नहीं सर सही है सही है। वन बाई फोर ही आएगा। अब मैंने are square नहीं।
one by four ही आएगा।
हम्म वन बाई फोर ही सही है।
यस सर सही
चलिए, ठीक है क्वेश्चन नंबर प्रियांशी बन गया तुमसे ना?
Yes sir.
Okay question number ten देखिए बच्चों, अगला क्वेश्चन है find the equation of the circle passing through the point four comma one six comma five whose centre is on the line four x plus y equal to sixteen. आपको जो है इस तरीके से इसको सॉल्व करना है। देखते हैं, find the equation of the circle passing through the points four comma one six comma five और जिसका सेंटर जो है इस पे लाई करता है, ठीक है ना। तो बना लीजिए अपने पास circle और ये मेन पहले इसका circle का इक्वेशन मान लीजिए कि your circle is x minus h square plus y minus k square equal to r square. चलिए मैं इसको पूरा का पूरा सॉल्व करके दिखाता हूँ आपको इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। इंपॉर्टेंट मार्क करिए बच्चों, ये क्वेश्चन एग्जाम चॉइस है, मतलब टीचर्स इसको पसंद करते हैं इस क्वेश्चन को। देखिए कैसे सॉल्व करेंगे। So find the equation of the circle which passes through four comma one and six comma five. तो पिक्चर बना लेते हैं, ये एक circle है, ये four comma one and six comma five से पास हो रहा है। मतलब हमको ये नहीं पता कि फोर कॉमा वन और सिक्स कॉमा फाइव कहाँ बैठे हैं, वो कहीं भी बैठे हैं, यहाँ बैठ सकते हैं, यहाँ बैठ सकते हैं, बट मैंने कहीं बाउंड्री पे बैठे हुए हैं। और जो इसका सेंटर है, वो जो इसका सेंटर है वो एक लाइन जा रही है इस टाइप से, उस लाइन का इक्वेशन है four x plus y equal to sixteen. इस पे सेंटर बैठा हुआ है। सेंटर क्या मानते हैं हम लोग, एच कॉमा के, तो ये सेंटर हुआ करता है। तो चलो सबसे पहले इक्वेशन क्या होगा लाइन का, circle का। circle का इक्वेशन होगा x minus h square plus y minus k square equals to r square. Okay, so ये circle का इक्वेशन हो गया। तो इसमें चलिए पुट करते हैं। सबसे पहले ये circle किस पॉइंट से जा रहा है, फोर कॉमा वन से जा रहा है कि नहीं जा रहा बताओ।
जा रहा है।
मतलब मतलब किसी समय चलते चलते गाय पहुँची होगी जहाँ पर x four रहा होगा और y one रहा होगा, तो पुट कर दो, सेटिस्फाई करेगा four comma one.
Yes sir.
So four minus h square plus one minus k square equal to r square. Done, equation number A. Clear?
Yes sir.
चलो फिर वो गाय चलते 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 सिक्स कॉमा फाइव पे पहुंची होगी, तो x की जगह पे सिक्स आया होगा, six minus h square plus five minus k square equals to r square. You can get this equation number B. Now दोनों के right part r r square है तो इक्वेट कर दो, तो दोनों को इक्वेट कर दोगे, so four minus h square plus one minus k square equal to six minus h square plus five minus k square. Clear? Because R R picture से गायब हो गया, हमको आर की जरूरत भी नहीं है, तो हमने आर को पिक्चर से गायब कर दिया।
Yes sir.
चलो इसको सॉल्व कर दो, सिक्स का स्क्वायर सिक्सटीन माइनस फोर टू जा eight h plus h square plus one का स्क्वायर वन माइनस का two k plus k square, okay, equals to six का स्क्वायर थर्टी सिक्स माइनस का twelve h and plus h square plus five का square twenty five minus ten k, five to ज़ा ten k plus k square. H square से h square cancel, k square से के स्क्वायर कैंसिल। अब देखो क्या बच गया है बेटा, लेफ्ट साइड में माइनस का एट एच है और इधर आएगा प्लस का ट्वेल्व एच, तो कितना बचेगा अक्षत, फोर एच।
Four H.
इधर है माइनस टू के और इधर से आएगा प्लस का टेन के, तो इधर बचेगा कितना, एट के।
Eight K.
चलिए इधर हो गया है इक्वल्स टू थर्टी सिक्स ये है और ट्वेंटी फाइव, तो thirty six plus twenty five plus के, और इधर से जाएगा तो माइनस सिक्सटीन और इधर से गया माइनस का वन। तो चलो सॉल्व कर दो, सोलह और एक सत्रह है ना, सत्रह पच्चीस में से सत्रह गया कितना हुआ आठ है ना, और थर्टी सिक्स प्लस एट कितना forty four, so four h plus eight k equals to forty four.
Yes sir. Hmm.
Agree?
Agreed sir.
Agree. Now you can take four as a common. So अगर मैं फोर कॉमन ले लेता हूँ तो फोर कॉमन लेने पर मेरे पास कितना बचेगा यहाँ पर h plus two k equals to forty four, और फोर्टी फोर को इलेवन टाइम्स कैंसिल कर दिया, so answer h plus two k equals to eleven. Done?
Done sir.
Yes. इसको कोई इक्वेशन आप दे दो, जो भी देना हो, कोई नाम दे दो इसको, सपोज दे दो इसको, सी नंबर दे दो। H plus two k equals to eleven, एक इक्वेशन मेरे पास ये आ गई है। दूसरी इक्वेशन मेरी कौन सपोर्ट करेगा? दूसरी इक्वेशन के देखिए मेरे पास यहाँ पे ये है कि ये जो लाइन है, ये लाइन सेंटर से होके जा रही है, सेंटर एच कॉमा के है, मतलब एच कॉमा के इसको सेटिस्फाई करेगा। तो मैं लिख सकता हूँ four h plus k equal to sixteen. Yes और नो?
Yes sir.
चलिए तो दो इक्वेशन आ गए, यहाँ पे आया four h plus k equal to sixteen. अब टेंथ क्लास की मेथड से दोनों इक्वेशन को सॉल्व कर लो बच्चों। चलो जल्दी सॉल्व करो एलिमिनेशन मेथड से, नीचे टू का मल्टीप्लाई करो और सॉल्व कर दो। और मुझे बताओ एच और के की वैल्यू क्या होगी। या पहले वाले में फोर का मल्टीप्लाई कर दो तो भी जल्दी हो जाएगा। H H four H four H cancel हो जाएँगे।
H
कितना आ गया?
H equal to three
hmm.
K equal to seven.
H equal to three and k equal to seven. चलिए देखते हैं h equal to three and k equal to seven. Mukul तुम्हारा भी यही आया है क्या?
सर माइनस थ्री आ रहा मेरा।
चलो चेक करते हैं। थ्री सेवन, भैया गलत लग रहा मेरे को अक्षत, क्योंकि पहली इक्वेशन में अगर आप पुट कर दो थ्री और सेवन तो देखो तूफान हो रहा है। थ्री टू सेवन जब फोर्टीन और फोर्टीन प्लस थ्री तो फिफ्टीन हो जाएगा। हम्म तो एच इक्वल टू थ्री गड़बड़ लग रहा मेरे को।
हम्म।
ए, मतलब देख लो या एच या के में से कोई एक गलत है। और अगर माइनस थ्री की बात देखें तो माइनस थ्री और सेवन टू जा फोर्टीन, हाँ सही है, माइनस थ्री ही होगा अक्षत।
सर के इक्वल टू फोर आ रहा और H equal to minus three.
अच्छा के इक्वल टू फोर आ रहा है या
हाँ सर माइनस थ्री में तो के इक्वल टू फोर आ जाएगा।
एक मिनट यार, के इक्वल टू फोर यदि रख करके देखो पहले इक्वेशन में टू फोर जा एट, एट माइनस थ्री, नहीं फिर गलत है भैया, फिर माइनस थ्री नहीं हो सकता, फिर h equal to minus three सही नहीं है।
No sir no. Just a second मैंने थ्री रख दिया।
हाँ फिर थ्री पे सही होगा, अगर एच इक्वल टू थ्री है तो फिर k equal to four suit करेगा, मतलब थ्री फोर सेटिस्फाई कर रहे हैं पहले को।
मैंने तो सर सीधा सीधा एलिमिनेशन किया है।
सर जैसे अक्षत ने बोला एच इक्वल टू थ्री तो उसका के इक्वल टू फोर आएगा।
चलो चेक करो अक्षत, के इक्वल टू फोर है क्या?
के इक्वल टू फोर है बिल्कुल।
हाँ सेवन नहीं, मतलब सेवन गलत है ना।
हाँ सेवन गलत है, इक्वल टू फोर है।
H equal to three and k equal to four. चलिए ये एच आ गया, ये के आ गया। अभी भी हमें जरूरत है किसकी, आर की, क्योंकि इक्वेशन ऑफ circle चाहिए तो एच के तो मिल गया है, हमें आर चाहिए है। तो बच्चों यहाँ पर किसी भी इक्वेशन में, चाहे इसमें चाहे इसमें पुट करके आर स्क्वायर निकालो।
एच की वैल्यू के की वैल्यू डाल करके आर स्क्वायर निकाल लो। फोर माइनस थ्री यानी वन का स्क्वायर वन और वन माइनस फोर यानी थ्री का स्क्वायर नाइन तो one plus nine हाँ r equal to root ten r square equal to ten.
Sir root ten.
आ गया बच्चों?
Yes sir.
R square equal to ten. चलिए आंसर लिखने की तैयारी कर लें। इक्वेशन ऑफ द circle क्या पढ़ रखा हम लोगों ने? X माइनस एच का होल स्क्वायर, तो x माइनस एच की जगह है थ्री का whole square, y minus k का whole square, y minus four है k की जगह, इक्वल टू आर का स्क्वायर कितना आया है? टेन। चेक कर लो बच्चों, आंसर चेक करते हैं। X minus three square y minus four square equal to ten. X minus three square plus y minus four square equal to under root ten का स्क्वायर मतलब टेन, खोल खाल दोगे तो ये आ जाएगा। ठीक,
Yes sir.
चलो नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो इसका, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
सर एक बात मेरे को समझ में नहीं है, फोर एक्स प्लस वाई में अपन एक्स और वाई की जो एच और के क्यों रखा?
क्योंकि four x plus y straight line किससे होके जा रही है? सेंटर से होके जा रही है ना, क्वेश्चन ने खुद कहा है,
हाँ हाँ
तो सेंटर सेटिस्फाई करेगा अपने ऊपर से जाने वाली लाइन को, हाँ या ना?
समझ गए, ठीक ठीक है
सेंटर उसका सिटीजन है और सिटीजन देश के नियमों को फॉलो करते हैं, है ना, तो वो कंडीशन उसकी फॉलो करेगा।
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
डन।
बिल्कुल सर।
चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन बिल्कुल उसी टाइप का है, बोलो कर लोगे?
Yes sir.
चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन बिल्कुल उसी टाइप का है।
Yes sir.
Question number twelve, find the equation of the circle with radius five whose centre lies on x axis passes through the point two comma three. चलो सॉल्व करके दिखाओ बच्चों क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के बाद क्वेश्चन नंबर थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, तीन ही तो बचे हैं। चलिए ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, जल्दी से चारों क्वेश्चन सॉल्व करके कोशिश कीजिए ओरली या लिख करके, और बताइए कौन सा क्वेश्चन नहीं बनता। मैंने पढ़ा दिया अपने हिस्से का, अब आपकी बारी, प्रैक्टिस है अब तो, सारे कंसेप्ट दे दिए हैं, अब क्वेश्चन सॉल्व करो आप। हम्म।
Excuse me, sir.
Yes बेटा बोलो।
So please admit Prakriti.
प्रकृति मैसेज कर रही क्या? हाँ।
Yes, sir, she's telling me.
Okay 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 हाँ जी। गुड मॉर्निंग प्रकृति। प्रकृति आवाज़ आ रही है? बहुत लेट हो गए हो आज आप। अब इसका वीडियो है, वीडियो से पढ़ना है इसको।
सर
हम्म।
जैसे इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में के तो जीरो हो जाएगा अब एच को सॉल्व करने पे दो वैल्यू आ रही है तो दोनों की अलग अलग इक्वेशन निकलेगी।
हम्म। हाँ। Centre lies on x axis and passes through the point two comma three. यार दो इक्वेशन निकलेगी, हाँ निकलेगी, दो इक्वेशन निकलेगी, बिल्कुल सही, क्योंकि एच की दो वैल्यूज हैं तो दो इक्वेशन निकलेंगी, ठीक है ना।
यस सर बस यस सर वो दो आ रही है वैल्यू यस सर।
हम्म।
Find the equation of the circle with radius 5 whose center lies on x-axis and passes through the point 2, 3.
Done sir.
Okay, चलिए नेक्स्ट करिए बेटा। क्वेश्चन नंबर 12 हो चुका है, क्वेश्चन नंबर 13 करो। Circle passes through point zero zero making an intercept A and B on coordinate axis. Okay, अब थोड़ा सा ये क्वेश्चन डायग्राम पे जाएगा बेटा, इसका डायग्राम पहले बना लो, मैं आपकी मदद कर देता हूँ। देखिए सर्किल पास हो रहा है किससे, जीरो जीरो से, और इंटरसेप्ट बना रहा है, तो ये कुछ ऐसी सिचुएशन बनेगी बेटा। तो एक्स एक्सेस में कितना काटा, ए, तो ये पॉइंट क्या बनेगा, A comma zero. Y axis में कितना काटा, बी, तो ये वाला पॉइंट क्या बनेगा, जीरो कॉमा बी। बनेगा नहीं बनेगा बोलो?
बनेगा।
तो इसको दोनों को ज्वाइन कर दोगे तो ये डायमीटर बनेगा, और इसके बीच में सर डायमीटर क्यों बनेगा, क्योंकि दोनों का एंगल 90 डिग्री होता है, और आप पढ़ के आए हो नाइन्थ क्लास में कि सेमी सर्कल कितना एंगल प्लांट करता है कहीं पर,
Yes sir.
90।
90, मतलब ये डेफिनेटली डायमीटर है, और डायमीटर का मिड पॉइंट सेंटर होता है, तो सेंटर क्या बनेगा, mid point zero plus A by two बोले तो ए बाई टू, और zero plus B by two मतलब बी बाई टू। सेंटर मिल गया,
मिल गया।
ओके। सेंटर का आधा क्या होगी, रेडियस, इधर से आधा डायमीटर का हाफ होगी रेडियस, तो डायमीटर का हाफ कर दो।
हाँ।
डायमीटर कैसे निकलेगा, X two minus X one मतलब A square plus B square का हाफ कर दो, तो ये रेडियस हो गई। बोलो डन।
Done sir.
चलो अब लगाओ इसको क्वेश्चन, ये मेथड से मत करना, जो मैंने बताया उससे करो आप। सेंटर मिल गया, रेडियस मिल गई, अब क्या है, अब सीधे फॉर्मूला लगा दो,
अब बच्चा क्या सर क्वेश्चन में हो तो क्या पूरा
हो गया ना, इक्वेशन निकाल लो।
वैल्यू ही तो रखनी है, तो आ गया क्वेश्चन।
प्रकृति, प्रकृति कह रही है neither your screen is visual nor your voice is audible. भाई बाकी सबको क्लियर है सब कुछ?
Yeah sir.
Yes sir.
हाँ ठीक है भाई, सब क्लियर है। इसको इस,
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन बता दीजिए sir.
Question number fifteen
Yes sir.
चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन फोर्टीन कर लिया।
हो गया।
ओके सिंपल है सेंटर है और वो एक पॉइंट दिया है तो रेडियस निकल जाएगी, है ना?
हाँ।
यस क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है does the point this lies inside outside the circle हाँ भाई अच्छा क्वेश्चन है। देखिए, अगर कोई पॉइंट circle के इनसाइड लाई करता है आउटसाइड लाई करता है तो कंडीशन क्या बनती है? इसी में देख लो आप लोग। जैसे आपके पास कोई circle का इक्वेशन है x square plus y square equal to r square एक काम करिए, पूरी इक्वेशन को आप जो है x square plus y square minus r square equal to zero ऐसा बना लो। तो ये जो पार्ट होता है, इससे पता चलता है कि कोई चीज इनसाइड है। ये नहीं दुनिया का कोई भी इक्वेशन हो, कोई भी कर्व हो। तो अगर आप पॉइंट पुट करो, वो वाला जो पॉइंट आपको दिया है ना, उसको पुट करो एक्स स्क्वायर की जगह और वाई स्क्वायर की जगह। देखना, ये जो पार्ट है, जैसे आपके पास इक्वेशन था x square plus y square equal to r square, आपने जीरो बनाया, इस पार्ट का नाम दिया जाता है बच्चों सी।
C C for circle okay तो मतलब इक्वेशन को कैसे लिखा जाता है? C equal to zero C equal to zero अब सी में आप x की जगह x1 put करो, y की जगह y1 put करो तो वो बन जाता है c1 अब c1 अगर लेस देन ज़ीरो आए मतलब समझ जाना वो circle के अंदर है पॉइंट। अगर c1 greater than zero आए मतलब समझ जाइएगा वो पॉइंट circle के एक्सटीरियर है मतलब बाहर है। और अगर c1 equal zero आ जाए मतलब वो जो पॉइंट है circle के ऊपर है ऑन the circle. बोलो समझ में आया कि नहीं आया?
Yes sir.
हाँ। तो आपके पास जो circle है उसको कुछ नहीं करो, उसको लेफ़्ट साइड में ले जाओ 25 को 25 को लेफ़्ट साइड में ले जाओगे, है ना, तो वो पता चल जाएगा।
Yes sir.
एक तरीका तो ये भी है। दूसरा तरीका 25 को नहीं भी ले जाओगे तो आपके पास क्या बनेगा, x square plus y square less than और अगर आ जाएगा मतलब अंदर इक्वल टू आर स्क्वायर आएगा मतलब ऑन the circle, और अगर ये part greater than R square आ जाएगा मतलब बाहर हो जाएगा circle के। तो आप इसको खुद से करो। अक्षत समझ में आया प्रोसेस?
यस सर.
हाँ ठीक है। तो x square plus y square या तो इक्वल टू ट्वेंटी फाइव रहने दो, या मैं बेस्ट तरीका जो मैंने बताया आपको उसको इक्वेशन को इस तरफ ले जाओ, माइनस ट्वेंटी फाइव कर लो, क्योंकि क्योंकि वो सब में फिट होगा, सब में।
Yes sir.
पैराबोला पढ़ाऊँगा उसमें भी फिट होगा।
बिल्कुल सर। तो बचा ही नहीं कुछ क्वेश्चन में।
चलिए ठीक है ना। तो एक है two point minus two point five और थ्री पॉइंट फाइव, तो माइनस टू पॉइंट फाइव का स्क्वायर माइनस थ्री पॉइंट फाइव का स्क्वायर और माइनस का ट्वेंटी फाइव। यार यहीं से समझ में आ रहा है टू पॉइंट फाइव का स्क्वायर आएगा कितना, सिक्स पॉइंट टू फाइव, और थ्री पॉइंट फाइव का स्क्वायर आएगा तीन गुणे चार बारह, जो बारह सौ पच्चीस, मतलब ट्वेल्व पॉइंट टू फाइव। तो six point two Five और टू पॉइंट और सिक्स पॉइंट टू फाइव और ट्वेल्व पॉइंट टू फाइव हो गया अठारह पॉइंट पच्चीस, अठारह पॉइंट पचास, और अठारह पॉइंट पचास जो होता है पच्चीस से तो कम ही होता है,
twelve point two five. कम ही होगा तो इंटीरियर में होगा।
मतलब ये इंटीरियर में होगा डेफिनेटली। क्लियर?
Yes sir.
Yes sir.
हम्म अच्छा, इन लोगों ने क्या किया है, इन लोगों का कहना है कि भैया आपका जो सेंटर है वो जीरो कॉमा जीरो, हम क्यों निकालें सेंटर जब हमको मेथड आती है, तो हमने डायरेक्टली चेक कर लिया। ये कह रहा है सेंटर है और सेंटर से यहाँ तक की रेडियस फाइव है, और आपने जो पॉइंट दिया है हम उसकी सेंटर से डिस्टेंस निकालते हैं। तो अगर सेंटर से बाहर बैठा होगा, दूर होगा रेडियस से ज़्यादा, तो एक्सटीरियर होगा, अगर रेडियस के इक्वल आ गया तो इंटीरियर होगा, और रेडियस से छोटा आया तो क्या होगा, इंटीरियर हो जाएगा, है ना, और रेडियस के इक्वल आएगा तो ऑन the circle. तो यहाँ पर इन लोगों ने रेडियस निकाली है जीरो जीरो से, तो रेडियस से कितना आया, फोर पॉइंट थ्री आया, जो कि रेडियस से कम है। तो जो मेथड आपको अच्छी लगे रेडियस वाली निकालना हो रेडियस से कर लो, या डायरेक्टली पुट करके कर लो। क्लियर है?
Yes sir.
Yes sir.
हाँ। चलिए तो आ, <clears throat> मेरे ख्याल से पैराबोला शाम को कंटिन्यू करें बच्चों बताओ।
बिल्कुल सर बिल्कुल।
Okay sir.
है ना? क्योंकि circle अच्छे से हो गया है। होमवर्क कर लीजिए कंप्लीट एक्सरसाइज कंप्लीट करके circle की दीजिएगा। और कल शाम की क्लास में शाम की क्लास होगी तो पैराबोला एलिप्स एंड हाइपरबोला जो है इसको भी अपन लोग कंप्लीट।